आज किस वीडियो में हम चेकिंगे कि हम कैसे अपना अधरकार अपने मोबाइल से डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको अपना अधरकार डाउनलोड करके दिखाऊंगा सबसे पहले आपको Play Store से M-Adhar application डाउनलोड कर लेना है इसका लिंग मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्षन में दे दूंगा डाउनलोड करने के बाद आपके सामने आएगा सबसे पहले मुबाइल नमबर डाल के वेरिफाई करने के लिए अगर आप application से करेंगे तो काफी easy रहेगा और application में आप जो online देखेंगे same application में भी वो देख सकते हैं यहाँ पे और easily यहाँ से download कर सकते हैं तो यहाँ पे हमें हमारा अधर का डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर आपको simply ऊपर ही मिल जाएगा download आधर का option तो आपको simply इस पर क्लिक कर देना है अब यहाँ पर आपके सामने आएगा select performance यानि कि आप अपना यहाँ पर regular आधर जो use करते हैं वो download करना चाहते हैं या फि कमारे पास क्या है जिससे अपना अधर का डाउनलोड करना चाहते हैं और या फिर इन्रॉल्मेंट आइडी नमबर से अपना आधर का डाउनलोड करने वाले हैं तो आप पर आधान नम्बर का उप्षन पर online में भी सेम यही प्रोसर्याइगा download आधर पर आप जब जाएंग पर उस पर एक OTP आएगा verify करने लिए वो OTP verify होगा उसके बाद आप अपना आधर काट डाउनलोड कर सकते हैं काफी आसानी से तो यहां पर हम अपना प्रोसेस कंप्लीट करते हैं आपको यहां पर अपना आधर नमबर डालना है उसके बाद जो यह image में capture दिख रहा है वो अब आपके सामने आएगा इस तरह का interface important note जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे हैं अब यहां पर आपका जो आधर कड रहेगा वो PDF में आएगा और वो लॉक रहेगा तो उसे कैसे आपको crack करना है यानि कि उसका password क्या रहेगा वो यहां पर example पे दिया हुआ है तो यहां प इसकी चीन पर देख पारें कि यहां पे मालीजी किसी का नाम आजय है और उसका last जो यह है data birth यानि कि उसका last year है वो निच्छो निन्यान बें तो आपको AJAY करके 4डिजित डालना है उसके बाद आपका उसका last जो यह वो डाल देना है 1999 उसके बाद सिंपली open पे क्लिक कर दे झाल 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 झाल